नमस्कार अब शपोर इवेम न्यूज आपनादर शकोल के शागोत। एब उत्रेक्टा भयूंकर खाबूर आपनादर के द्याखाबो। NMF News एइ न्यूज चैनलेर शांगवादिक पंकज प्रशून। तिनी तुरृर्णिती , ये तुरृर्णिती , ये तुरूष्ठुन। गोटा देशे नीट दुरनिती नीट दुरनिती नीचितकार चReippy mm it. जी एब गोटा विडियोटा आमी बोल्मों जे पंकाज़ प्रशून तिनीजे न्यूस्ठा कोर छेने आम देशे नुश्टाई गोटणाई रहा मोखानी। की भाबे नीट दुर्निती संगे कारा जुकतो, की भाबे जुकतो। जार्खांडे कोन कलेज ए नुट दुर्निती ते जुकतो बंग्शे कलेजेर माथा कारा कारा नाम गिलो भला कोड़ देख्वेन। केरला ते एक्ता निद्दिष्ट इंस्टिटिवुट तारा निटेर तपार कोरतो, कादेर तपार कोरतो से शविविलो भला कोड़ देख्वेन अपनारा। एबँ ए नुट दुर्निती ते लानुप्रसाद ज्यादव तार छेले, एबँ तार ज्यारा सहोजोगी तारा कारा सेटावशे खानेशनी, खुले आम फास कोड़ाचे, गोटाव्यापट्टके सरा शोरी, मनुशेर सम्ने तुले धोरेचेन, एन, एम, एफ, निउजेर, जिनिशांगबादिक पांकाज प्रशुन, आम रशेई संगबात्र सकोले देख्भो, एबँ आमी बलबो जे एई संगबात्र सुले देख्भेन नाटा परा देखून, शेयर करून, एर पर कमेंट्स करून, एबँ प्रत्यक्य निउस्ता पठान, जे दुर्नितीर नाम को आशले एट एक्टा सरज अंतर एट एटा परिकल पोना, एबँ कारा-कारा एट संगबे जुकतो, एटा फास अच्छे, सिबियाई तदंतेर, एजे तदंतेर मद्दीए शेयर दुर्नितीर मुल माथारा धरा पोट्छे, फ़ले शोमस्त विशाद बिशाद मिलेरो पोल, आप तर आएकों देखून, पंकच प्रशून, एनेवेफ निूज एट जिनी शांगबादिक तिम जिने इत्या गोटा विशाटा के दिनेर आलोए नियस छे, आपना शेई गोटा प्रतिवेधन ता देखते देखते, आप तो तो विदाय नगो, आपना देखून वीडिय कांड में बड़ा खुलासा हुआ है, CBI ने जो जांच की उसमें ये पता चला कि देश भर में हंगावा मचाने वाला नीट पेपर लीक कांड जारखंड के हजारी बाग के सेंटर से हुआ था, यहीं से पेपर लीक किया गया और फिर देखते देखते पूरे देश में फैल गया, CBI ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि हजारी बाग का Oasis स्कूल है और वहां से पेपर लीक किया गया और लीक करने वालों में कौम सामिल थे, तो एहसानुल हक जो कि प्रिंस्पल है, वाइस प्रिंस्पल इम्तियाज और हिंदी दैनी का एक पत्रकार, प्रभात खबर एक अखबार है जारखंड में, और हजारी बाग में उसका रिप्रिंटेटिव था जमाल उदीन, और जमाल उदीन भी इसमें शामिल था, तो तीनों मास्टरमाइन, Oasis स्कूल के प्रिंस्पल, एहसानुल हक, इम्तियाज और पत्रकार जमाल उदीन, इन तीनों ने मिलकर प नहां से नीट का पेपर लिख हो गया और देखते देखते बिहार पहुंच गया, बिहार के बाद नालंदा पहुंच गया, पटना पहुंच गया, यूपी पहुंच गया और पूरे देश में भाइरल हो गया, कहानी अब शुरू होती है, अब हम आपके सामने स्क्रीन पर नीट के टॉपर्स की लिश्ट लगा रहे हैं, ये किसी अख़बार का एडवर्टाइजमेंट है, कोई यूनिवर्सल कोचिंग सेंटर है किरला का, और उसने अपना एडवर्टाइजमेंट दिया है, जिसमें ये बताया कि देखिए हमारे जो छात्र छात्राएं हैं उन्ह मान, साफ तोर पर बात बोलना चाहिए, मैं कोई अपनी और से नहीं बोरा हूँ, ये देखिए टॉपरों की लिश्ट स्क्रीन में लगी हुई है, क्या आपको उनके नाम, उनके पहनावे से नहीं पता चल रहा कि कौन टॉपर है, क्या इन में से अधिकतर मुसलमान नहीं ह क्या युनिवर्सल कोचिंग सेंटर ने इस एड को नहीं दिया अख़बारों में, क्या हमारे नीट टॉपर ये हैं, क्या ये सच नहीं है कि नीट पेपर लीक का मास्टर माइंड, जो एहसान उलहक है, वो खुद मुसलमान है, जो वाइस प्रेसिजेंट है, वो खुद मु मैं शुरू से, डे वन से कह रहा था, कि नीट पेपर लीक कांड सिर्फ पेपर लीक कांड नहीं है, इसके राजनितिक और सामाजिक नहितार्थ भी हैं, अब एक और एंगल देखिए, नीट पेपर लीक कांड ये तो मैंने बताया, टॉपर की लिस्ट बता दी, कौन लोग हुए हैं टॉपर, कहां से लिखवा, अब पॉलिटिकल एंगल देखिए, तेजस्वी यादव का, OSD, खुद इसमें शामिल, जो लालू का सबसे करीबी सिकंदर यादव, वो इसमें शामिल, जो RJD का जो कारे करता है, मुख है, जो लालू परिवार का देख़ए करता है, एक मुस्लिम स्कूल के सिंटर से उसका प्रिंस्पल नीट का पेपर लिख करता है, और वो पहुंच जाता है सीधे RJD से जुड़े लोगों के पास, वहां से वो भारल होता है, उसके बाद की कहानी और भी मज़ेदार है, वो वहां से ट्रेवल करता हूँ लिख पेपर करा हूँ, वो ये सोशल मीडिया पे आरोप लगाती है कि उसका OMR शीट फाड़ दिया किसी ने, बाद में पता चला कि वो एक कटे फटे किसी दूसरे OMR शीट को दिखा रही थी, हकीकत में उसने उत्तर उतने ही दिये थे कि उसका सेलेक्शन न हो सके, और पूरा ड्रामा रचा प्रपंच रचा और उसका परिवार समाजवादी पार्टी से जुड़ा हुआ, तो समाजिक मिहतार्थ आपने समझ लिया, पॉलिटकल एंगल समझ लिया, नीज पेपर लीक कांड, क्या?